नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है hpkalerts YouTube channel पर। उम्मीद करता हूं आप सब बढ़िया होंगे। Himachal Pradesh पटवारी रिक्रूटमेंट 2024 क्या एलिजिबिलिटी रहने वाली है, कितनी फ़ीस रहने वाली है, क्या क्वालिफिकेशन रहने वाली है और भर्ती कब तक आएगी, तो भाई ये इन्फॉर्मेशन आज इस वीडियो में जो भाई शेयर की जाएगी। तो आपने वीडियो को एंड तक ज़रूर वॉच करना है। चैनल पर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब करना है और अभी तक आप हमारे WhatsApp group में नहीं जुड़े होंगे तो उसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, उसको भी जल्दी से जाकर ज्वाइन करना, क्योंकि आज जो है हिमाचल प्रदेश पटवारी भर्ती से रिगार्डिंग अपडेट लाया हूँ। तो आपने जो है इसको पूरा ज़रूर देखना है और अपने साथियों में भी शेयर करना है। स्टडी मटेरियल चाहिए तो वो भी हमारे द्वारा जो है परचेज करवाया जाता है, तो आपने डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जो क्लिक कर कर जो स्टडी मटेरियल भी परचेज करना है। तो आइए जानते हैं कि आखिरकार हिमाचल प्रदेश जो भी पटवारी भर्ती है उसमें क्या क्राइटेरिया रहने वाला है और भर्ती कब तक आएगी। लाखों युवा इस भर्ती का इंतजार कर रहे हैं, तो आइए जानते हैं। सबसे पहले बात करते हैं पटवारी रिक्रूटमेंट 2024। तो भाई इसमें जो आपको पता कि कैबिनेट में जो है आठ सौ चौहत्तर पोस्टें भाई बिल्कुल जो है निकाल दी गई हैं कि आठ सौ चौहत्तर पदों पर भर्ती होगी। तो भाई कब तक होगी, यही लाखों युवाओं के मन में डाउट आ रहे हैं कि आखिरकार भर्ती कब होगी और किस किस ज़िले को कितनी कितनी वैकेंसियाँ रहने वाली है, तो वो भी इन्फॉर्मेशन जो भी रहेगी वो आपके साथ मैं शेयर करूंगा। तो आइए जानते हैं। सबसे पहले सबसे पहले जानते हैं कि हिमाचल प्रदेश पटवारी रिक्रूटमेंट 2024 जो है नेम ऑफ पोस्ट जो है पटवारी की पोस्ट रहने वाली है। सैलरी आपको बताया कि 20,200 से 30,500 के बीच रहेगी। जो भी एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपकी बारहवीं पास रखी गई है कि अगर आप बारहवीं पास है तो आप जो इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर पाओगे। जो एज का क्राइटेरिया भाई वो 18 से जो है 45 के बीच में जो एज का क्राइटेरिया रखा गया है। और उसके बाद बात करते हैं कि इसमें जो है वैकेंसी जो है डिस्ट्रिक्ट वाइज भाई कितनी वैकेंसी है, ये काफ़ी मन में डाउट आ रहे हैं युवाओं के। तो चंबा के लिए भाई 90 पोस्टें हैं, बिलासपुर के लिए जो है उनतालीस पोस्टें हैं, इकहत्तर पोस्टें हमीरपुर के लिए, कांगड़ा के लिए 80 पोस्टें हैं। तो इस तरह जो है किन्नौर के लिए 25 है, कुल्लू के लिए बासठ है, लाहौल स्पीति के लिए अभी कोई भी पोस्ट इसमें शो नहीं है। मंडी में एक सौ बहत्तर पोस्टें हैं भाई सबसे ज़्यादा, शिमला में 45 और सोलन में 7 और सिरमौर में बावन और ऊना में तिरपन और टोटल पोस्ट छः सौ सतानवे। और यहाँ पर नीचे बताया गया कि टोटल फॉर सेटलमेंट डिपार्टमेंट एक सौ सतहत्तर पोस्टें और ऐड होकर जो है टोटल पोस्टें आपकी बनी है आठ सौ चौहत्तर। तो आठ सौ चौहत्तर यानी आठ सौ चौहत्तर पोस्टों पर आपकी जो है पटवारी भर्ती होने वाली है मेरे भाई। तो आप देख सकते हो इसमें जो है आप जो है क्या इसमें जो है क्राइटेरिया रखा गया है ताकि इसके लिए अप्लाई कर पाओगे। एज तो आपको पता चल गया कि 18 से लेकर जो 45 तक एज रहेगी। एस सी एस टी वालों के लिए इसमें जो है जो भी छूट होती है उसके लिए 50 तक हो गई। तो आगे बात करते हैं, जो क्वालिफिकेशन है वो टेंथ प्लस टू पास है। आप किसी भी himachal pradesh के बोर्ड से जो है टेंथ प्लस टू पास होने चाहिए। और उसमें बात करें सैलरी पे स्केल 2024 के अनुसार बीस हज़ार दो सौ जो है level third on regular appointment के बाद तीस हज़ार पाँच सौ तक आपका जो ये रहेगा। और कॉन्ट्रैक्ट बेस पर आपको बारह हज़ार एक सौ बीस रुपये मिलेंगे भाई, तो ये आप देख सकते हो। तो इस बार जो है ये भर्ती कब आने वाली है बात इसकी करते हैं। तो भाई आपको पता है कि भर्ती जो है himachal pradesh जो भी पटवारी भर्ती है वो साल 2019 के करीब आई थी, उसके बाद भर्ती नहीं आई है। और himachal pradesh में जो काफ़ी पोस्टें खाली भी चल रही है। अब लाखों युवाओं के मन में डाउट आ रहे हैं कि सर भर्ती कब आएगी। तो भाई भर्ती की बात करें तो भाई इस साल तो भर्ती आ पाना मुश्किल है। तो ये भर्ती आ सकती है आपकी 2025 में। 2025 में भाई मार्च अप्रैल के बाद ही ये भर्ती आएगी। अभी जो ये भर्ती नहीं आएगी क्योंकि लाखों युवा मुझे कमेंट्स कर रहे हैं कि सर क्या भर्ती आएगी। तो भाई 2025 में मार्च के बाद ये भर्ती आने वाली है। तो जो भी इस भर्ती का इंतज़ार कर रहे हैं उनको थोड़ा सा और इंतज़ार करना पड़ेगा, क्योंकि अभी तो इस साल ये भर्ती आ पाना मुश्किल है, क्योंकि 2-4 महीने रह चुके हैं इस साल को ख़त्म होने के लिए। तो भाई अगले साल ही जो himachal pradesh जो भी पटवारी भर्ती रहने वाली वो अगले साल ही होगी। तो ये थी कुछ छोटी सी इन्फॉर्मेशन जो भी पटवारी भर्ती का इंतज़ार कर रहे थे। तो भाई एग्ज़ाम आपको पता है कि इसमें 100 नंबर का होता है, तो 100 में से आपकी मेरिट बनाई जाती है, जिसके जितने हाईएस्ट मार्क्स होते हैं उस हिसाब से इसमें जो मेरिट बनाई जाती है। 4 सब्जेक्ट आते हैं, आपको पता है, मैथ, हिंदी, इंग्लिश जो भी रहता है। तो आपने ये सब कुछ प्रिपरेशन करनी है। तो ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करनी थी। तो वीडियो को करते हैं एंड यहीं पर, और मिलते हैं किसी न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय हिमाचल।